हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel certain Study Material में। और देखिए आज हम बात करेंगे BTUP स्कॉलरशिप के बारे में, ठीक है। तो जिन स्टूडेंट की स्कॉलरशिप नहीं आई है, देखिए मात्र एक दिन आपके पास रिमेनिंग में बचे हुए हैं, ठीक है। तो देखिए आपको करना क्या है और कैसे आपकी स्कॉलरशिप अपनी ले सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में देखिए पूरा इस वीडियो को जब आप देखेंगे तभी आप समझ पाएंगे, नहीं तो अगर आप स्किप कर देंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो देखिए सबसे पहले अगर हम बात करें तो जिन छात्रों जिन छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति नहीं आई है, ठीक है, जिन छात्र छात्राओं की छात्रवृत्ति अभी नहीं आई है तो वो क्या करेंगे, देखिए कि आपकी जो जो छात्रवृत्ति है, जो स्कॉलरशिप है, वो हंड्रेड परसेंट आपकी आ जाए। तो देखिए आपके पास देखिए इक्कीस फरवरी तक लास्ट डेट है, इक्कीस फरवरी की। और देखिए एक चीज़ और बता दें कि अगर जिन स्टूडेंट का जो स्कॉलरशिप फॉर्म है वो अगर आ, मतलब कॉलेज से फॉरवर्ड कर दिया गया है, ठीक है, कॉलेज से अगर क्या है वो फॉरवर्ड हो गया है तो आपकी स्कॉलरशिप हंड्रेड परसेंट आ जाएगी। बट आपको जो अभी इस वीडियो में हम बताएंगे वो काम करने के बाद, ठीक है। तो देखिए करना क्या है, जैसा कि आप जानते हैं कि इक्कीस फरवरी तक आपकी क्या है लास्ट डेट है। तो देखिए आपको क्या करना है, जो कानपुर के स्टूडेंट है वो अपना मतलब देखिए जो समाज कल्याण है, ठीक है, रावतपुर में आपका पड़ेगा, ठीक है, वहाँ पर उसी लाइन में आप वहाँ से नहीं पता जिनको आप पूछ भी सकते हैं, तो वहाँ पर आ, मतलब वहाँ पर आपका काम हो जाएगा। बट देखिए कुछ पैसे भी लगेंगे, क्योंकि देखिए जो मतलब जो कर्मचारी होंगे वो कुछ पैसे भी लेंगे, ठीक है। तो ज़्यादा नहीं लगेगा, बट आपका चार पाँच सौ पाँच ऐसे चार पाँच सौ में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपको जो डॉक्यूमेंट जितना भी आपने दो सेट में जमा किया था कॉलेज में, जो कॉलेज में जमा किया था वो आप सब ले जाएंगे, क्योंकि सबसे पहले अगर आपका फॉर्म फॉरवर्ड हो गया है तो वहाँ पर जब आप डिपॉजिट करेंगे तो देखिए एक चीज़ और जान लीजिए, एस सी एस टी वाले, एस सी एस टी वाले तो जब आप वहाँ पर जाएंगे समाज कल्याण में तो वहाँ पर क्या होगा कि आपका मतलब जो वहाँ पर बैठे होंगे वो देखिए, क्योंकि अभी काफ़ी लोगों का काम कराया है हमने, ठीक है, मैं गया था तो वहाँ पर देखिए जो एस सी एस टी के लिए हैं वो अवनीश कुमार यादव जी वहाँ पर बैठे हुए थे, ठीक है, अवनीश कुमार यादव, ठीक है। तो वहाँ पर देखिए जो अवनीश कुमार यादव वो एस सी एस टी का फॉर्म ले रहे थे, और जो देखिए जो ओ बी सी वाले, ओ बी सी वाले वो ध्यान से देखें, उनका देखिए सुमित गौतम थे एक, वो ले रहे थे, ठीक है, सुमित गौतम। तो इस प्रकार से आपको कैटेग जो कैटेगरी है उस उस तरीके से आपका फॉर्म लिया जा रहा है। जिस प्रकार से आप जमा किए थे जब आप कॉलेज में थे तो कॉलेज में भी जो एस सी एस टी वाले वो अलग, और जो आ, मतलब देखिए जो ओ बी सी वाले वो अलग, और जो जनरल वाले हैं वो अलग, ठीक है। तो जिनकी नहीं आई है वहाँ पर वो जाएं और बात करें, ठीक है। और अगर फॉरवर्ड हो गया है तो हंड्रेड परसेंट आपकी स्कॉलरशिप अब वापस आपकी आ जाएगी, ठीक है, मतलब आपको मिल जाएगी। क्योंकि देखिए क्या है कि वहाँ पर जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर पूछेगा, जब आप वहाँ पर बताएंगे कि सर मेरा फॉर्म फॉरवर्ड हो गया है बट स्कॉलरशिप अभी नहीं आई हुई है, सारा कुछ आप बताएंगे जो भी वो पूछेंगे, ठीक है।
तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, वहाँ पर स्कॉलरशिप आपकी आ जाएगी, बट चार पाँच सौ रुपये खर्चा जो भी होगा, ठीक है, और जब किराया उराय का जो भी लगेगा तो वहाँ से आपकी, वहाँ से भी आपका पूरी डिटेल्स निकल जाएगी। जब आपका रजिस्ट्रेशन नंबर लेंगे वो तो पूरी डिटेल्स देख लेंगे और क्या मिस्टेक है, क्या प्रॉब्लम है, वो आप वो चेक कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए क्या होगा कि एक दिन कैसे बचा हुआ है इसको भी आप ध्यान से देखें, क्योंकि देखिए 21 फरवरी आपकी लास्ट डेट है और 21 फरवरी लास्ट डेट है तो आज डेट जो है वो है 18, ठीक है, 18 डेट है। तो देखिए 21 तारीख लास्ट डेट है आपका, 20 को होने वाला है चुनाव, 20 को कानपुर में भी चुनाव होगा, ठीक है, हर जगह जहाँ जहाँ उन्नाव और जो कन्नौज, ठीक है, हर जगह यहाँ पर आ, मतलब चुनाव होने वाला है जो भी डिस्ट्रिक्ट है, ठीक है, विधानसभा के। तो आपको करना, क्योंकि देखिए संडे हो जाएगा तो संडे और जो संडे को ही क्या है आपका 20 तारीख को आ, इलेक्शन है, ठीक है, तो वो वहाँ उस दिन तो काम होने वाला नहीं, ठीक है। तो बचा आपका कल का दिन 19 तारीख, 19 तारीख को आप इसको जाकर काम करवा लीजिए तो आपका कोई भी दिक्कत नहीं होगा। आप वहाँ पर जब डॉक्यूमेंट जितने भी हैं आप डिपॉजिट कर देंगे, वहाँ पर बता देंगे आप, तो आपका कोई भी दिक्कत नहीं होगा, आपको फाइनली वहाँ से बता दिया जाएगा और आपकी जो स्कॉलरशिप होगी वो भी आ जाएगी, ठीक है। क्योंकि देखिए 21 फरवरी तो लास्ट डेट ही है, तो उस दिन तो जाने का कोई मतलब नहीं रहा, ठीक है। तो उन्नीस दिन, 19 तारीख जो है या तो आप आज ही निकल जाइए, ठीक है, तो आप काम करवा लीजिए, बाद में बाकी आपको दिक्कत भी हो सकती है। तो देखिए आपको क्या करना है, वहाँ पर जाना है और आपको रजिस्ट्रेशन नंबर देना है, और अगर फॉरवर्ड हो गया है तो आप पहले ये पता करें कि फॉरवर्ड हुआ है या नहीं, ठीक है। तो देखिए अगर किसी भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत आती है तो वो कमेंट बॉक्स में जो भी डाउट है वो पूछ सकता है। तो अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thanks for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।